हेलो स्टूडेंट, आज हम क्लास सेवेंथ पाठ एक, हम पंछी उन्मुक्त गगन कविता का अध्ययन करेंगे। पद एक, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बंद न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख उड़ जाएँगे, अर्थात टूट जाएँगे। शब्दार्थ उन्मुक्त, स्वतंत्र, गगन, आकाश, पिंजर बंद, पिंजरे में बंद कर, कनक, सोना, पुलकित, रोमांचित। इस पद में कवि शिव मंगल सुमन ने पक्षियों के मन के भावों को व्यक्त करते हुए कहते हैं कि हम पंछी उन्मुक्त गगन के, कि पक्षी स्वतंत्र आकाश में उड़ने वाले हैं, पिंजर बंद ना गा पाएँगे और हमें पिंजरों में बंद रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। पक्षी कहते हैं कि सोने की तिलियों अर्थात जिससे पिंजरा बना हुआ है उनसे टकराकर हमारे रोमांचित पंख टूट जाएँगे। पद दो, हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोली कनक कटोरी की मैदा से। शब्दार्थ कटुक, कड़वी, निबोली, नीम के फल, कनक कटोरी, सोने की कटोरी। आगे कवि कह रहे हैं कि हम बहता जल पीने वाले, जब पक्षी आकाश में उड़ते हैं और उन्हें प्यास लगती है तो वो नदियों का बहता पानी पी लेते हैं। मर जाएँगे भूखे प्यासे, यदि हमें पिंजरों में बंद कर दिया तो हम भूख और प्यास से मर जाएँगे। कहीं भली है कटुक निबोली कनक कटोरी की मैदा से। पक्षी कहते हैं कि हम सोने की कटोरी में रखे स्वादिष्ट भोजन को खाने से अच्छा तो नीम के कड़वे फल खाना ही हमें अच्छा लगता है या भाता है। पद तीन, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे तरु की फुनगी पर के झूले। शब्दार्थ स्वर्ण श्रृंखला, सोने की कड़ियाँ, बंधन, कैद, उड़ान, उड़ना, तरु, पेड़, फुनगी, वृक्ष की चोटी। कवि कहते हैं कि स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में सोने की कड़ियों में कैद होकर पक्षी कहीं अपनी उड़ान न भूल जाए, अपनी गति उड़ान सब भूले, अपनी गति न भूल जाए।
बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। हम तो वृक्ष की चोटी पर बैठकर जो, अर्थात जो वृक्ष के डाली पर बैठकर जो झूलने का सपना देख रहे हैं, कहीं ये व्यर्थ न हो जाए। पद चार। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुकते तारे, तारक अनार के दाने। शब्दार्थ, अरमान, आकांक्षा या इच्छा, नभ, आकाश, चोंच चंचू, दाने को चुगना। आगे कवि कह रहे हैं कि ऐसे थे अरमान उड़ने के, पक्षियों की ऐसी इच्छा होती है कि नभ की सीमा पाने, कि वे नीले आकाश में उड़कर दूर सीमाओं को पार कर जाएँ। लाल किरण किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने, और अपनी चोंच खोलकर जहाँ वे तारों रूपी अनार के दानों को चुग सके। पद पाँच। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। शब्दार्थ, सीमाहीन जिसकी कोई सीमा न हो, क्षितिज वह स्थान जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं, होड़ा होड़ी प्रतिस्पर्धा। आगे कवि कहता है कि हो, होती सीमाहीन क्षितिज से, कवि कहता है कि पक्षी आकाश में उड़ते हुए ये इच्छा रखते हैं कि यदि वे पिंजरे में बंद रहकर रहते तो वे आकाश में उड़ते हुए अनंत सीमा को प्राप्त नहीं कर सकते और दूसरे पक्षियों से भी वो प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकते। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी, या तो वे क्षितिज को प्राप्त कर ले लेते या उनकी सांसों की डोरी टूट जाती, अर्थात वो मृत्यु को प्राप्त हो जाते। पद छः। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। शब्दार्थ, नीड़, घोंसला, टहनी, वृक्ष की शाखा, आश्रय, रहने का स्थान, छिन्न भिन्न, नष्ट भ्रष्ट, आकुल, व्याकुल, विघ्न, बाधा। कवि कहते हैं कि नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो। अंत में पक्षी मनुष्य मनुष्यों से अनुरोध कर रहे हैं कि चाहे तुम लोग वृक्षों को काट कर उनके रहने के स्थान को छिन्न भिन्न कर दो, लेकिन पंख दिए हैं तो व्याकुल उड़ान में विघ्न न डालो। लेकिन परमात्मा ने जो उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए हैं, उनके साथ उड़ने में कोई बाधा उपस्थित मत करो, अर्थात उन्हें खुले आकाश में उड़ने दो। इन पदों को समझते हुए या इस कविता को समझते हुए आप नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न एक, हर तरह की सुख सुविधा पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद रहना क्यों नहीं चाहता? प्रश्न नंबर दो, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहता है?